हेलो इस्टुरेंट्स वागत है अब सभी का ऑनलाइन स्टडिय कैडमी में जहां पर हम डिसकस कर रहे हैं रोजगार और निर्मान पत्रिका का आज के वीडियो में कवर करेंगे 25 सेप्टेंबर से लेखे एक अक्टूबर 2023 का एडिशन देखेंगे इस हपते क्या कुछ इंप व्रिद्ध जन दिवस यानि कि international day of older persons इसे मना जाता है हर साल पूरे विश्वर में एक अक्टूबर पो विश्व व्रिद्ध जन दिवस या कई जगे इसे अंतराष्टी व्रिद्ध जन दिवस के नाम से भी जाना जाता है इस साल इसके लिए जो थीम रखी गई है यानि विश्व यह है fulfilling the promises of the universal declaration of human rights for older persons across generations लंबी थीम है बट important है याद रखनी है आपको एक बार फिर से सुन लिजे fulfilling the promises of the universal declaration of human rights for older persons across generations अब हर साल यह दिन एक अक्टूबर को मना जाता है इस दिन को मनाने का main aim यह है कि पूरे विश्वर में जो ब्रिद्ध लोग है old generation के लोग है उनके साथ जो भी दूर व्यवहार होता है बेदभाव होता है अन्याय होता है उसे रोका जा सके और उनके अंदर उनके जो human rights है उनको बताया जाए उसके बारे में जागरुकता लाए इसके अलाबा जो उनके प्रति समाजिक व्यवहार है लोगों का उसमें भी सुधार लाया जाए इसलिए इसकी शुरुवात की गई थी तो संयुक्त राष्ट आम साभा ने ब्रिद्धो के हितों में ध्यान में रखते हुए 14 दिसंबर 1990 में एक संकल्प पात्र पेश किया था और जिसके बाद पहली बार ये दिन मना गया था एक अक्टूबर 1999 मे तो अब आपको यहाँ से याद क्या रखना है सबसे पहले तो डेट की हाथ साल ये एक अक्टूबर को मना जाता है दूसरी चीज इस साल की थीम और सबसे पहली बार कब मना गया था कई बार ऐसे भी कोशन पूछ लेता है तो सबसे पहली बार 1991 में मना गया था इसे इसका कार्ड की अनुस्वार जो मास्टार कार्ड की दक्षिंड एशियाई कारिकारी समिती है उस टीम का नेथितु करेंगे ये रजनिस कुमार जी इसके बाद है नोबल पुरुसकार से न्यूज तो नोबल फांडेशन ने नोबल पुरुसकार की इस साल की यानि 2023 की जो राशी है इनामी राशी है इसको बढ़ाके 1.1 करोड क्रोणर कर दिया है एक करोड क्रोड क्रोणर यानिकी 9,86,270 अमेरिकी डॉलर तो यह एमांट आपको याद रखना है नई एमांट जो रखी गई है राशी की इसके लाबा आप लोगों के लिए क्विस के लिए क्वेशन है कि य रूर पोस्ट करिएगा आगे देखते हैं यहां पर एक सिक्का जो की है इंद्र धनुसी सिक्का हाली में जर्मनी में एक नदी के पास यह 2000 साल पुराना दुरलम सिक्का मिला है जो सिक्का है बताया जा रहा कि पहली और दूसरी इसा पूर्व में ढाले गए थे यह सोने के सिक्के और यह सिक्के हैं इसमें 77? महगा सिक्का बताया जा रहा है, इसकी कीमत लगभग 192 करोड रुपए की है, जिसमें 4 किलो सोना भी यूज किया गया है, और 6400 हीरे भी जड़े गया है इसमें, यह जो सिक्का है, इसका नाम दिया गया है, The Crown Coin, तो यह आपको याद रखना है, सिक्के का नाम किसने लॉंच क की जो सेनाए हैं, इन्होंने इंडोनेशिया के जो जावा है, इंडोनेशिया का दूइफ है जावा, यहाँ पे एक युद्ध धव्यास किया है, सहाजिक्त राज अमेरिका, इंडोनेशिया और अस्ट्रेलिया ने, फिर यहाँ पे हैं, बॉलिवूड एक्टर आईश्मान खुराना, इनको अभी हाली में Time 100 Impact Award के लिए चुना गया है, तो यह जो दूसरी बार हो रहा है कि इन्हें Time 100 Impact Award के लिए चुना गया है, और इस एवर्ड के लिए चुने जाने वाले एक मात्र भारती हैं सालिया आईश्मान कुराना, इनका नाम याद रखना है आपको, फि इसी के दौरान संगटन के 926 लोगों ने 81, 3.16 मिनट तक ताली बजाई और इसका नाम जो है गिनीज वल रिकॉर्ड में शामिल किया गया है, तो यूगांडा से इन यूज है, इसके बाद एक और विश्व रिकॉर्ड है, जो की है जैच स्वोप के नाप, ठीक है, जैच स इन्हों ने एक साल में 777 फिल्में देखी हैं और नया गिनीज वल रिकॉर्ड बनाया है, इसके पहले जो रिकॉर्ड था, 715 फिल्मों का था, और अब नया रिकॉर्ड है, 777 फिल्मों का जैच स्वोप के नाम, फिर यहां पर दुनिया का सबसे लंबा डॉक था, जिसका ह सामिल किया गया था, दुनिया का सबसे लंबा डॉक था, यह 3.5.8 इंच इसकी हाइड थी, और हाली में कैंसर से इसका निथन हुआ है, तो यहां से आपको इसका नाम याद रखना है, इसके बाद हैं यहां पर फ्रैंक रूबियो, तो यह अंतरिक्ष यात्री हैं, और हाल इन्हों ने अन्तरास्टी इस यानि आई-या सेस में 371 दिन बिताया हैं, और नया रिकॉर्ड कायम किया है, पहले जो रिकॉर्ड था, यह 355 दिन का था, और आप फ्रैंक रूबियो ने 371 दिन बिताया है, यहां पर नया रिकॉर्ड बनाया है, फिर है निहार मालवी, तो नियुवाउक में अंतराष्टी प्रकाशन समूह पेंग्विन रेंडम हाउस का स्थाई मुख्यकारी अधिकारी बन गया है पेंग्विन रेंडम हाउस के निहार मालवी फिल लुधियाना से नियूज है यहाँ पे देश का तीसरा डॉक पार्क खुला है और बात करें तो उ तरह के केंद्र बनाय जाते हैं जहां पे लोग अपने कुटों को टहलाने के लिए व्यायाम कराने के और प्रसिक्षन के लिए ले जाते हैं तो भारत में तीन हैं इसके पहले हैदराबाद और मुंबई में खुला हुआ था और अभी लुधियाना में खुल गया है जो की संगीत नाटक अकादमी अमरित पुरुषकार प्रदान कें 84 और यह शॉर्ट लिस्ट किये गए हैं यह वो कलाकार हैं जिनकी उम्र 75 वर से अधिक है और इन्होंने अब तक अपने कैरियर में कोई भी राष्टे सम्मान नहीं प्राप्त किया है तो ऐसे 84 लोगों को कलाकार पर पीपल्स जी ट्वंटी नामक इपुस्तक का अनावरण किया है आप सभी को पता है कि जी ट्वंटी की जो अध्यक्ष्टा थी इस साल इसके पास थी भारत के पास भारत ने इसके लिए थीम रखे थी वासुध है पुटुमकम और अब यह जो प्रेसिडेंसी है अध्य ली गई है ब्राजील के पास तो यह पॉइंट याद रखने हैं तो हाली में इसी जी ट्वंटी की अधाष्टा पर एक पुस्तक थी पीपल्स जीटुन्टी जिसका अनावरंट किया गया है अपूर्व चंद्राजी के द्वारा और अपूर्व चंद्राजी कौन है भारत के सूचना एवं प्रसारण मंत्राले में सचिव हैं फिर यहाँ पर राश्पति स्रीमती द्रौपदी मुर्मुजी है इन्होंने नई दिल्ली में मानव अधिकारों पर एशिया प्रशांत फोरम की वार्षिक आम बैठक और द्विवार्षिक सम्मिरन का उधखाटन किया ह तो याद का रखना है आपको कि मानव अधिकारों पर एशिया प्रशांत फोरम की वार्षिक आम बैठक और द्विवार्षिक सम्मिरन को धाटन कहां पर किया गया है नई दिल्ली में किसके द्वारा किया गया है राश्पति स्रीमती द्रौपदी मुर्मुजी के द्वारा इसके बाद यहाँ पे नवीन एवं नवीकर्णी उर्जा मंत्राले के प्रसासनेक नियंतरण के तहत भारत सरकार की एक मिनी रत्न स्रेणी वन उद्यम है भारती नवीकर्णी उर्जा विकास एजंसी यानि की IREDA तो इन्होंने बैंक आप महाराष्ट के साथ एक महातपूर्ण समझोधा गयापन पर हस्ताप्षर किये हैं IREDA ने बैंक आप महाराष्ट के साथ एक MOU पर साइन किये हैं जिसका में एम यह है कि भारत में नवीकर्णी उर्जा परियोजनाओं के विविद स्पेक्ट्रम के ल गई है और इसके तहट अभी हाली में जी ट्वेंटी फ्रेमवर्क वर्किंग गुप की चौथे और अंतिम बैठक अभी हाली में रायपूर 36 गण में सफलता पूर्वक संपन हुई है यह जो बैठक है आपको याद रखना है कि कहां पर हुई है रायपूर में और इस प्रेमवर्क वर्किंग ग्रूप की फिर यहां पर भारा सरकार ने एक नया एवोर्ड का अनॉंस्मेंट किया है इन्होंने विज्ञान प्रोद्यगी की और नवाचार के छेत्र में राश्टे पुरुसकारों की एक स्थापना की है जो की है राश्टे विज्ञान पुरु जो भी प्रोद्यगी के पे अधारित नवाचार है इनको बढ़ावा देना यह जो पुरुसकार है यह भारत में विज्ञान प्रोद्यगी की और नवाचार के छेत्र में सर्वज पुरुसकारों में से एक माना जाएगा कौन सा पुरुसकार है राश्टे विज्ञान पु होता है तो उस व्यक्ति को पहले पच्छीस हजार दिये जाते थे अब धाई लाग दिये जाएंगे मामली चोट लगने में पहले पांच हजार दिये जाते थे पचास हजार दिये जाएंगे और अगर किसे के मृत्ती हो जाती है तो पहले उसे पचास हजार रुपए दिये ज प्रियास के लिए सीम स्टार पर्फॉर्मेंस एवाड 2022 मिला है सीम स्टार पर्फॉर्मेंस एवाड 2022 दिया गया है यह जो पुरुसकार है यह सुसाइटी ओफ एनर्जी इंजीनियर्स सेंड मैनेजर्स के द्वारा नई दिल्ली की में एक करकरम जित हुआ था उसके द्वारां दिया गया है तो यहां पर है स्टैचू अफ वननेस इसका हाली में अनावरन किया गया है मध्यप्रदेस के मुख मंत्री श्री शिवरा सिंग चोहान जी के द्वारा तो और इसे एकात्मता की प्रतिमा कहा जाता है यानि कि स्टैचू अफ वननेस कहां पर है ओमकारेश्वर में मांधाता परवत पे जो मूर्ति है यह 16 फिट के कमल पर स्थापित की गई है और इसका वजन है सौटन जिसमें से 88 प्रतिशत कॉपर है चार प्रतिशत जिंक है आर और इसमें जो लागत आई है यह 2200 करोड रुपए की लागत आई है तो यह डेटा आपको याद रखने हासे फिर यहाँ पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एक नई योजना सुभारम किया है नई दिल्ली से जो की है PM विश्वकर्मा योजना प्रधान मंत्री व लिए रिंड भी उपलब्द कराया जाएगा और प्रसिक्षण के दौरान हर दिन 500 रुपए का इस टाइपेंड भी उन्हें दिया जाएगा तो यह है प्रधान मंत्री विश्वकर्मा योजना आगे देखते हैं यहां पे sports related news सबसे पहले है एशिया कप cricket का एशिया कप जो की जीता है इस साल भारत ने तो भारत ने फाईनल में स्री लंका की टीम को हराया है और सल का एशिया कप जीत लिया है फाइनल मैस जो था यह पुलंबो में खेला गया था जहांपर स्री लंका पहली बैटिंग की थी और सिर्फ 50 रन पे ये आल आउट हो गई थी और भारत ने 10 विगट से इस मैच को जीता था इस तरह से भारत एशिया कप के फाइनल में 10 विगट से जीतने वाला पहला देश बना सबसे ज्यादा बार भारत ने एशिया कप जीता है भारत ने टोटल आ लेने वाले पहले भारती गेंदवाज बन गए हैं फिर यहां पर भारत के स्टार अथलेट है नीरत चोपड़ा इन्होंने डाइमंड लिग फाइनल्स में अपना किताब बरकरार रखने से चुग गए हैं इन्हें वहां पर सेकंड प्लेस मिला है सिल्वर मैडल मिला है तो डाइमंड लिग का जो फाइनल था ये यूजीन में भी हाली में आई जीत हुआ था और भाला फेक इस परदा में नीरत चोपड़ा ने भारत को रजत पतक दिलाया है इस परदा का जो स्वांड पतक है ये चेक गणराज के जैकब वादलेच को दिया गया है जैकब वादल इन्होंने स्वांड पतक जीता है इस टाइमंड लिग के फाइनल में और ये चेक गणराज से विलाउं करते हैं इसके अलावा याद रखेगा कि नीरत चोपड़ा ने इस साल विश्व एथलेटिक शैंपिंसिप में स्वांड पतक जीता था सबस्यादा इंपोर्टन न्य कि 15 से बढ़ा कर इसे 20 कर दिया गया है अब 20 लोगों को एकलाव पुरुसकार दिया जाएगा विक्रम पुरुसकार जो है पहले 12 को दिया जाता था 12 से बढ़ा कर इसे 20 कर दिया गया है विश्वामित्र पुरुसकार पहले 3 को दिया जाता था और अब ये 5 लोगों को दिय जाएगा इसके अलाबा यहां पे एक और नया पद बनाया जाएगा जो कि महानुदेशक खेल का होगा तो महानुदेशक खेल का पद जो है इसे निर्मित किया जाना है तो यह चीजे रखनी है इसके अलाबा आप यहां पी इस प्रिंशॉट ले सकते हैं 2022 के जो यह कर लिजेगा पीडियंगरम आपको कहाँ मिलेगी टेली ग्राम चैनल टेली ग्राम की लिंक आपको इसieso डिसक्रिप्शन में म değilडेगी वहां से जईवकर सकते हैं यहाँ पर nhữngमिलेगी इसके लाब बढहर ऑगे बढ़ते हैं अगड से साल की की चैंप्यंप्यंसिप की अगली रेस हुई जो कि सिंगापूर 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 से जिते हैं कारलोस शैन्स नहों ने कि हैं इस स्पैनिश या निकी इस पिन के कार रेसर हैं इसके बाद है एक बैडविंटन का टूर्णामेंट जो की है हॉंग कॉंग ओपन तो इंडोनेशिया की युवा शटलर है जोनथन क्रिस्टी जब भी आप स्पूर का कुशन पढ़ेंगे तो अगर खिलाडी का नाम है तो आपको याद रखना कि किस खेल से संब पंधित हैं रिषान से किस देश के लिए केलते है इंडोनेशिया के लिए तो इन्होंने अगॉपनी बैडमिंटनॉनामिन का किताब अपने नाम किया है इन्होंने फाइनल में जापान के केंटा निशीमोटो को हरा के इंडोनेश्य के जोनाथन क्रिस्टी ने वाइन इसके बाद है यहां पर शूटिंग से न्यूज तो भारत की युवा निसाने बाज है इलावे निल वाला रिवान इन्होंने अब यहाली में ब्राजिल में आयोजन हुआ था इसके बाद है इन्होंने यह पदक महिलाओं की 10 मीटर इयर राइफल इस बारधा में जीता है तो याद रखना आपको इलावे निल वाला रिवान किस केल से संबंदित है शूटिंग से इन्होंने स्वाट पदक जीता है कहां पर आई एससे फ निशाने बाजे विशुकप मे मैचस चल रहे थे और भारत ने यहां पर मोरफ्कों को चार एक से माद दी है और ग्रुप वन के प्लेओफ में जगह बना ली है तो यहां से आपको बस यह याद रखना है डेविस कप किस से संबंदित है बैडमिंटन से बैडमिंटन का विशुकप है इसका आयोजन जो है 1900 में किया गया था सबसे पहली बार और सबसे ज़्यादा बार अमेरिका ने 32 वारे से प्रतियोगीता को जीता है आगे हाँ पे MCQ की तरफ बढ़ते हैं तो सबसे पहले हैं स्पोर्ट से रिडेटेड़ कोशिन तो यह देखते हैं इन्हें करके पहला कोशिन है किस बल्लेव बावी जॉर्च फिर इस वर्ष किस भारती बैड्मिंटन खिलाडी ने मलेशिया मास्टर्स किताब जीता है इस वर्ष जीते हैं एचेस प्रण है फिर आइसीसी ने जुलाई माह के लिए किस खिलाडी को महिला वर्ग में प्लेयर आप दा मन्त चुना है तो चुनी गई है एशले गाडनर नेक्स्ट है इनमे से किस क्लब ने इस वर्ष लीक्स कप का खिताब जीता है तो इसका राइट आंसर है इंटर मियामी फिर टोकियो ओलंपिक 2020 में कांस पता जीतने वाली भारती पुरूस होकी टीम के कपतान कौन है तो कपतान है मनपरित सिंग फिर अमेरि देविस कप किस से संबंदित एक वैश्वेक प्रतियोगीता है देखिए अभी हमने पेशली स्लाइड में कवर किया था कुशन भी आ गया देखिए डेविस कप जो है टेनिस से की प्रतियोगीता है जो कि टेनिस का विश्व कप कहा जाता है पिर आप महान फुट्बॉलर के ये तुटोडी औरिविस कोअ है सबसे सब्से अधा स्थर्पिंग की यह सब्सेतली सिंग叡िव यह दीपक पुनियानकस वर्स जूनियर विशो कुस्ती चेंपिन्जिप में सर्णड़ पतक जीता है तो इन्होंने वर्स 2019 में पतक जीता था अगला वोश्चन है विश्व के दिगज फुटबॉलर गेब्रियल जीजस अंतराष्टे फुटबॉल में किस देश के लिए खेलते हैं तो अंतराष्टे लेवल पर ये खेलते हैं ब्राजील के लिए फिर है मेवली घोश ये किस खेल में भारत का प्रतिनी देतु करती हैं तो ये प्रतिनी देतु करती हैं निशाने बाजी में फिर भारत में किस राष्ट मंडल खेलों का आयूजन किया जा चुका है तो भारत में आयूजन किया गया था वर्ष 2010 में फिर है इन में से किस महिला फुटबॉलर ने अंताराष्टे फुटबॉल में सबसे ज़्यादा गोल किये हैं सबसे ज़्यादा गोल किये हैं क्रिस्टीन सिंक्लेर ने नेक्स्ट है इन में से किस देश ने इस वर्ष किंग्स का फुटबॉल टूर्नमेंट जीता है इस वर्ष जीती है इराग की टीम फिर सिंसिनाटी ओपन 2023 में महिला एकलवर का किताब किस ने जीता है इस वर्ष जीती है कोको काफ फिर पहले एशियाई खेलो का आयुजन किस शहर में किया गया था इसका राइट आंसर है नाई दिल दिली फिर वर्ष 2019 में किस देश ने रगभी वर्ड कप जीता था तो यह जीता गया था दक्षिन अफरीका की टीम के त्वारा 2019 की बात हो रही है तो रगभी विश्कप में 2019 में दक्षिन अफरीका ने जीता था पिर फीफा वूमेन वल्ड कप 2023 में किस खिलाडी को सबसे ज़्यादा गोल करने के लिए गोल्डन बूर्ट उर्ण्ट्फकार त्यां दिया गया है आप फिफा वूमेन वल्ड कप की बात हो रहे हो दियान लखेगा तो इस साल ये पूर्ण्फकार दिया गया है वर्तमान मुखे कोच कौन है क्रेग फूल्टन फिर सुधी रामन कप ये किस खेल से संबंदित एक प्रतियोग इता है ये बताने है तो सुधी रामन कप ये संबंदित है बैडमिंटन से अगला कोश्यन है इस वर्स फ्रेंच ओपन में महिला एकलवर्ग में किस खिलाडी ने किताब जीता है इस वर्स महिलाइकल वर्ग जीता है इगा स्वेथेक ने फिर है भारत ने इस वर्स इंटर कॉंटिनेंटल कप के फाइनल में किस देश को हरा कर किताब जीता है तो भारत ने इस वर्स हरा है लेवनान को फिर हैं यहां पर सामान गयान की कुछ कोश्यन यहां पर पहला कोश्यन देखिए मदप्रदेश में निमलिखित में से कौन सा इस्थान पापियर माशे यानी पेपर मेश में सिल्प में माहिर है तो यह है उज्जैन यह पापियर माशे के सिल्प में माहिर है फिर है कवी और पत्रकार बालकृष्ञ शर्मा इनका जन्म मदप्रदेस में किस स्थान पे हुआ था इनका जन्म हो था स्थाजापूर में फिर है मदप्रदेस में ready made garment complex कहां पे है तो यह इन दौर में फिर है मढ़ी खेडा बांथ काँ किस जिले में मदप्रदेस के श्यवपूरी भी में है मड़ी खेडा पान्थ सामगरी और प्रकृव नुसंधान संस्थाने. इसके जो इस थापना है ये किस वर्स की गई थिए बतान है इसके शापना की गई थी उनीसोऑ क्यासी में किस नदी को मदप्रदेश्की स्वण नदी के रूप में जाना जाता है तो यह है सोन नदी से मदप्रदेश्की के सुन beauties की नम से जाना जाता है पिर आपको ताना निम्लिकित में से कौन सा नुट जो है यह पारंपरिक रूप से मधप्रदेश की बैगा और गोंड जन जाती की महिलाओं दोरा किया जाता है तो यह नित है रीना नित पिर है मधप्रदेश प्लास्टिक पार्क डेवलप्मेंट कॉर्परेशन लिम्टेड यह किस स्थान पर है तो यह है पुस्पराजगर जो की है अनुपपूर में पिर आपको ताना निम्लिकित में से किस नदी के नाम पर एक भारती नो सेना पोत का नाम करण हुआ है तो यह है बेतवा नदी फिर है बावन गजा जो की एक महत्पूर्ण जैन तिर्थ स्थान है अको ताना के मध्य प्रदेश के किस जीले में है तो यह मध्यप्रदेश के बढ़वानी जीले में है फिर है टाइम बैंक की अवधाना रखने वाला भारत का पहला राज कौन सा है तो यह है मद्य प्रदेश फिर है मद्य प्रदेश का कौन सा शहर कोविड-19 के समय से शहर को सेनिटाइज करने वाला भारत का पहला शहर बना था तो यह शहर है इंदौर फिर है मदप्रदेश में एसौर महान पावर प्लांट की जिले में है तो यह है सिंगरॉली में फिर है धूपगड या धूपगड परवत स्रिंखला मदप्रदेश में से किस परवती स्थल पे है यह तो यह है पचमड़ी में फेर मदप्रदेस में मुख मंतरी कन्या, विवाह, योजना कब शुरू की गई थी? इसा उरह मदप्रदेस में मिर्च महासो यानी चिली फेस्टिवल का आयोजन की शहर में किया जाता है. यह होता है खरगोन में. नेश्ट है अगस्त दोहजार बीस में ग्वालियर चंबल एक्स्प्रेसवे को निन में से किस नेता के नाम पर प्रस्तावित किया गया था तो इन्हें ये जो गोलियर चंबल एक्सप्रेस वे था इसे अटल विहारी वाजपेजी के नाम पे प्रस्तावित किया गया था फिर है मद्द प्रदेश में उन्नत सामगरी और प्रक्रिया अनुसंधान संस्थान का प्रधान कार्याले कहां है तो ये है भोपाल में फिर है मद्द प्रदेश में आदमगर पहाड़ी कहां पे है तो ये है नर्मदापूरम में नेक्स्ट है मद्द प्रदेश सरकार के द्वारा महिलाओं को अगस्त दोजार बीस में घर पर मास्क बनाकर कमाने के लिए शुरू की गई थी एक योजना थी उसका नाम क्या है उसका नाम था जीवन सक्ती योजना पिर है मद्द प्रदेश पर्याटन बोर्ड जो है इसके इस्थापना कब हुई थी मद्द प्रदेश पर्याटन बोर्ड की स्थापना हुई थी 2017 में नेक्स्ट बताना है मदप्रदेश के भिंड जिले में इस्थित वन खंडेश्वर मंदिर हैं इनमें ये जो मंदिर हैं इसको बनाया किसके द्वारा गया था ये बताना है तो इसको बनाया था प्रित्वीरा चहान के द्वारा फिर है गांगूल पारा बांध और जल प्रपा लुआत पुछय पाश्चार में जो है यह मथ्वर्देश के कि जिले में हैं तो यह म्राणा सकतने मेरा बना है एक रखा, हर्दा, फिर है मदप्रदेस, अनहरीट, अन्सपोयलड, अनडिसकवर्ड, यह पुस्तक है, आपको ओताना है पुस्तक के लेखक कौन है, पुस्तक के लेखक है, प्रोवीर सेन, लास्ट में देखते हैं, समृतिसेस, तो हाली में फिल्म अभीनेतर, योग कपाडिया ह जिन्होंने दिल चाहता है चकदे इंडिया फदा आफिज इस टाइब की फिल्में की थी हाली में 6-6 वर्स की आयू में इनका निधन हो गया है इसके लाबा बॉलीबुट के ही हाथ से कलाकार है बीरवल के नाम से इन्हें जाना जाता है इनका असली नाम जो था ये सतिंदर क कुमार खोसला था और इन्हें वीरवल के नाम से जाना जाता था अपने कैरियर में इन्होंने 500 से भी ज्यादा फिल्में की और हाली में 85 वर्स की आयों में इनका भी निधन हो गया है तो दोनों के आपको नामयाद रखने है रियो का पाडिया सतिंदर कुमार खोसला किस श वीरों को लाइक जरूर करिएगा ज्यादा ज्यादा शेयर किजिए अपने दोस्तों के साथ और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेन नोटिफिकेशन आन कर लिजे ताकि जैसा ही अगले प्रकाशित हो आपको प्रकाशन के बाद तब तक लिए टेक करेंड थैंक यू गाईज